pav bhaji जो कि मुंबई दिल्ली का स्ट्रीट फूड है और मैक्सिमम लोगों द्वारा खाना भी बहुत पसंद किया जाता है। तो चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से, कम से कम सब्जियों के साथ, बिना फूड कलर डाले, कम से कम समय में एक बढ़िया pav bhaji कैसे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ आज की इस रेसिपी को। Welcome back to my channel, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मोना's रेसिपी पर। सबसे पहले हमें तैयार करना है pav bhaji के लिए pav bhaji मसाला। हमें लेना है एक पैन या तवा जिसको हमें अच्छे से गर्म होने देना है। उसके बाद हमें डालना है चार छोटी चम्मच धनिया। हमें साबुत धनिया का यूज़ करना है। साथ ही साथ हमें डालना है दो छोटे चम्मच जीरा। इन्हें हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करने के बाद हमें इसे एक अलग बर्तन में रख देना है। उसके बाद हमें लेना है दो तेज पत्ते जो कि मीडियम साइज़ के होनी चाहिए। साथ ही साथ पंद्रह से बीस काली मिर्च, दस लौंग, साथ ही साथ हमें लेना है एक छोटी इलायची, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, साथ ही साथ एक छोटी चम्मच सौंफ का। इन मसालों को भी आप हल्का भून लें। इन मसालों को हल्का भूनने के बाद भी बाकी मसालों के साथ मिला लें। और अब आपको एंड में लेना है सूखी लाल मिर्च। लाल मिर्च को आप अलग से ही भूनें। अगर आप उन्हें सभी मसालों के साथ भूनेंगे तो आपको लाल मिर्च की धसक लग सकती है, इसकी वजह से आपको खांसी आ सकती है। इसलिए लाल मिर्च को पीस कर आप सभी मसालों को एक साथ पीस लें। इन मसालों को पीसने के बाद आपको इसमें ऐड करना है स्वाद अनुसार हल्दी पाउडर, साथ ही साथ आमचूर पाउडर। pav bhaji मसाला बनकर तैयार है। pav bhaji बनाने के लिए मैंने लिया है गाजर, गोभी, बारीक कटे हुए आलू, साथ ही साथ दो मीडियम साइज़ के प्याज, दो मीडियम साइज़ के टमाटर। इन सभी को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही साथ मैंने लिया है अदरक लहसुन, सात से आठ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा। अगर आप चाहें तो आप अदरक लहसुन को मेरी इस रेसिपी में पूरी तरीके से स्किप कर दें।
अब आपको लेना है एक प्रेशर कुकर, उसमें डालनी है सारी सब्जियाँ। आपको टमाटर और प्याज को छोड़कर बाकी सभी सब्जियों को लहसुन अदरक के साथ एक से दो सीटी लगाकर उबाल लेना है। सब्जियों में डालना है आपको थोड़ा सा पानी और लगानी है आपको एक सीटी।
सब्जियाँ उबल कर तैयार हैं। अब आपको सब्जियों से ये पानी को अलग करते हुए सब्ज़ियाँ अलग कर लेनी है। ध्यान रखें आपको ये पानी फेंकना नहीं है, हम इसे सब्जी में यूज़ करेंगे। pav bhaji बनाने के लिए मैंने लिया है एक कढ़ाई ऐसा गहरा बर्तन।
मैंने pav bhaji बनाने के लिए लिया है डेढ़ से दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। अगर आप चाहें तो आप तेल को स्किप करके इसे केवल बटर में बना सकते हैं। तेल गर्म हो जाने के बाद हमें इसमें ऐड करना है एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा लाल हो जाने के बाद मैंने इसमें ऐड किया है बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें लाल होने तक भून लेना है। प्याज के साथ साथ मैंने इसमें ऐड कर लिया है उबला हुआ अदरक, जिसे मैंने बारीक चाकू से काट कर डाला है, और साथ ही साथ लहसुन। हमें अब प्याज को लाल होने तक भून लेना है। प्याज लाल हो चुकी है। अब हमें इसमें ऐड करना है बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर के साथ साथ हमें ऐड करना है स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि नमक डालने से टमाटर बहुत ही जल्दी गल जाते हैं। नमक के साथ साथ आप ऐड कर दें हल्का सा पानी, जो कि टमाटर को गलने में और भी ज़्यादा हेल्प करेगा। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि कभी भी वीडियो आए तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और हाँ, वीडियो के स्टार्टिंग में जो लाइक का बटन दिया हुआ है उसे प्रेस करना ना भूलें। टमाटर गलकर पक चुके हैं। अब आपको इसमें ऐड करना है ये बनाया हुआ होममेड pav bhaji मसाला। मसाले की क्वांटिटी को आप अपने अनुसार ही रखें, जितना ज़रूरत हो उतना ही मसाला डालें। मसाले के साथ साथ आप इसमें ऐड कर सकते हैं आमचूर पाउडर, जो कि मसाले में लाएगा एक खट्टा सा टेस्ट। मसाला पक चुका है, ये देखिए। मसाले पकने के बाद आपको इसमें ऐड करना है उबली हुई सब्जियाँ। सब्जियों को डालते हुए आपको इन सभी को अच्छे से मैश कर लेना है। मैंने इन सब्जियों को ग्लास की सहायता से मैश कर लिया है। सब्जियाँ पूरे तरीके से मैश हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करना है सब्जियों का पानी। जी हाँ, वही पानी जिसे हमने बॉईल करने में यूज़ किया था। पानी डालकर हमें भाजी को पतला करना है और साथ ही साथ आपको इसकी कंसिस्टेंसी को इसी वक्त डिसाइड करना है कि आपको इसे कितना पतला और कितना गाढ़ा रखना है, क्योंकि ये भाजी पकने के बाद थोड़ी देर रखने के बाद हल्की गाढ़ी हो जाती है। भाजी में एक उबाल आने के बाद आपको लेना है एक कटोरी या गहरे बर्तन में बटर। बटर को आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। बटर को मेल्ट करके इसमें मैंने डाला है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये मैंने कलर के लिए डाला है क्योंकि मैंने pav bhaji में किसी भी फूड कलर का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि pav bhaji में बटर का बहुत ही ज़्यादा मेन रोल होता है, इसलिए मैंने बटर को इस तरीके से यूज़ किया है। बाकी बचा हुआ बटर जब हम pav bhaji को सर्व करेंगे उसमें डालेंगे। अब आपको ऐड कर देना है इस बटर के तड़के को pav bhaji में। ये देखिए कितना बढ़िया कलर निकल कर आया है बिना फूड कलर के भी।
अगर आप सब्जियों में नेचुरल कलर चाहते हैं तो आप सभी सब्जियों को एक साथ बॉईल करते समय आप इसमें ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा चुकंदर, जो कि pav bhaji में बहुत ही अच्छा कलर लेकर आएगा।
बारी आती है सबसे एंड की। तो एंड में आपको इसमें डालना है बहुत सारा धनिया पत्ता। जी हाँ, जो कि लगाता है pav bhaji में चार चाँद और टेस्ट को करता है दोगुना। ध्यान रखें आप इसमें धनिया पत्ता ही ऐड करें, कसूरी मेथी नहीं ऐड करें। भाजी बनने के बाद अब बारी आती है पाव को सेकने की और। पाव सेकने के लिए आपको लेना है एक तवा या फिर ऐसा पैन, उसमें हमें ऐड करना है थोड़ा सा बटर। बटर डालने के बाद आपको बटर में ऐड करना है pav bhaji masala और पाव को हल्का हल्का दोनों तरफ सेक लेना है। सेकने के बाद आप कर सकते हैं इसे बीच में से कट। तो चलिए चलते हैं pav bhaji को सर्व करने की ओर। मुझे तो pav bhaji खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है और ये मेरा फेवरेट फास्ट फूड है। pav bhaji को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैंने इसमें ऐड किया है प्याज, टमाटर, साथ ही साथ आपको इसमें ऐड करना है पाव। इसी तरीके से ऐसी मज़ेदार रेसिपीज़ को देखने के लिए जल्दी से रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें। रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।